Hello friends, welcome to ambitiousbaba.com. So first of all, all the very best सारे पार्टिसिपेंट्स को जो भी एग्जाम के लिए अपीयर हो रहे हैं डे आफ्टर टुमारो ट्वेल्थ सितंबर को। और ये टेंथ सितंबर को लेट नाइट हम लोग इस वीडियो को लॉन्च कर रहे हैं। इस वीडियो का हम लोग का जो मेन मोटिव है वो आप लोग को अब एग्ज़ाम्स की तैयारी करने के लिए नहीं है। अब इसको, इस वीडियो का सबसे बड़ा ये सक्सेस मंत्र आपके इस वीडियो बनने जा रहा है, क्योंकि इसमें हम आपको बताएंगे कि क्या लास्ट टाइम आपको करना है इस एग्ज़ाम को देने के लिए। लास्ट टाइम आप कैसे अपने आप को कंट्रोल करेंगे, कैसे आपकी स्ट्रैटेजी बाकियों से डिफर कर देगी आपको और आप जो है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर जाओगे। So it's just last minute preparation. और जब यहाँ पे प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं तो हम लोग एग्जाम प्रिपरेशन की बात नहीं कर रहे हैं, स्ट्रैटेजी प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं। स्ट्रैटेजी बनाएंगे हम लोग। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे अपने नर्व्स को होल्ड करके you will crack this exam. ठीक है, just just tips for the IBPS RRB PO prelims 2020। Video start करने से पहले एक चीज़ और बताया जाए कि देखिए, अचानक से सेवन सितंबर को जो है एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया था और फिर एट सितंबर को एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया गया। ये थोड़ा सा सभी के लिए थोड़ा सा डिस्टर्बिंग ज़रूर है, सारे स्टूडेंट के लिए बहुत डिस्टर्बिंग है, लेकिन एक चीज़ याद रखना है यहाँ पे, ये जितना डिस्टर्बिंग आपके लिए है उतना ही disturbing each and every individuals के लिए है जो इस एग्जाम में अपीयर हो रहा है। तो यहाँ पे आपको सबके लिए, सबके साथ ऐसी हुई है, ऐसा नहीं है कि सेवन सितंबर को आपको अकेले फ़ोन आया था कि आपका जो है एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है और पोस्टपोन हो गया और एट्थ को आपको एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया गया। नहीं, ये एक मास में हुआ था, पूरा पब्लिक फोरम पे हुआ था। तो ये तो अगर, अगर आप पूछिए ambitiousbaba.com की तरफ से, अगर हम लोगों से पूछिए तो ये बहुत ही अच्छा डिसीजन नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि एग्ज़ाम है और हमको इसमें बैठना है, अपीयर होना है आप सब लोगों को, तो इसको आप लोग बिल्कुल वो बिल्कुल विलिंग विलिंगफुली इसको आप लोग welcome करें। और एक चीज़ अगर आप आई बी पी एस की तरफ से कहें, आई बी पी एस की तरफ से अगर एक चीज़ उन्होंने जो सही किया है, जो हम लोगों ने आज अपने ब्लॉग पे भी बताया है कि 99.23% कैंडिडेट्स को उनके सेंटर, उनका जो सेंटर मिला है वो फर्स्ट चॉइस का मिला है। कैंडिडेट्स को जो सेंटर मिला है वो फर्स्ट चॉइस मिला है। तो फर्स्ट चॉइस मिलने से कम से कम ये है कि अब आपको भी, आपने जब अपना सेंटर डाला होगा तो आपको आइडिया होगा कि कहाँ पे आपकी रिलेटिव्स रहते हैं या कहाँ पे आप थोड़ा सेफ हो, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है, ये एग्ज़ाम कोविड, कोविड सिचुएशन के बाद, कोविड पेंडेमिक के रहते ये पहला एग्ज़ाम है आप लोगों के लिए। तो इसके लिए हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था कि कोविड में क्या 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 प्रिवेंशनरी मेजर लिया रहेगा। हम लोग उसको थोड़ा सा एक दो पॉइंट और भी डिस्कस कर लेंगे, लेकिन अगर आप वो वीडियो नहीं देखें तो एक बार आप फिर से जाकर देख लेना कि कैसे क्या क्या आपको मेजर्स लेने हैं।
अभी ऑलमोस्ट जब ये वीडियो बन रहा है आपके सामने, जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो नियर अबाउट फोर्टी से थर्टी एट आवर्स आपके पास बचा हुआ है। अब इस थर्टी एट फोर्टी आवर्स में अब आपको क्या रिवीजन करना है, आप अपने तरीके से रिवीजन कर लोगे, जो भी चीज़ आपको देखनी है। रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बस आएगा, तो आप हल्के हल्के फार्मूलाज को या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के फार्मूलाज को रिवीजन कर लो, रीजनिंग के थोड़े से क्वेश्चंस देख लो। लेकिन अभी यहाँ पे आपको फोकस अपने एग्जाम प्रिपरेशन पे नहीं, अब सिर्फ अपनी कॉन्फिडेंस को बिल्ड करना है। कॉन्फिडेंस को बिल्ड करना है। जिस कोविड पेंडेमिक सिचुएशन से आप क्रॉस किए हो, उसी कोविड पेंडेमिक सिचुएशन से हर स्टूडेंट क्रॉस किया है, ठीक है। कैसे स्कोर करना है, क्या RRB PO prelims कैसे Crack करना है, और ये सक्सेस मंत्रा वीडियो बनेगा आपके लिए। और, और can anybody give me the management tips, ये क्वेश्चन हमेशा आता है, हमारे ब्लॉग्स पे भी पूछा गया कि टाइम मैनेजमेंट के टिप्स बताया जाए। तो देखो आपको पता है कि टेस्ट कैसे होगा। टेस्ट में रीजनिंग्स होंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड्स होंगे, हिंदी इंग्लिश है, number of the questions forty, maximum of forty, और एट्टी क्वेश्चंस फोर्टी फाइव मिनट्स में आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो आरआरबी के पीओ पैटर्न एग्जाम्स में पैटर्न बिल्कुल सेम है, कुछ नया नहीं है स्टूडेंट्स के लिए। अगर आपने उसे जो पहली बार अपीयर हो रहा है उसको भी एकदम बिल्कुल समझना है कि फोर्टी फाइव मिनट्स में उसे एट्टी क्वेश्चंस करने हैं, और जो अपीयर हो चुके हैं पहले उनके लिए भी, मतलब एग्जाम तो पैटर्न तो सेम ही है सबके लिए। तो अब आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है, ठीक है। करना क्या है, आपको अपनी फिजिकली और मेंटली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है, फिजिकली और मेंटली अपने आप को प्रिपेयर करना है, ठीक है। किसी भी लोग जो भी आज टेन सितंबर ये लेट नाइट को वीडियो निकालने का हम लोग का कारण ही यही है, मोटिव यही है कि आप लोग अपने सेंटर पे अगर इफ़ पॉसिबल हंड्रेड परसेंट आप इलेवन सितंबर तक अपने सेंटर पे पहुंच जाएं। सेंटर जहां भी जिस भी लोकेशन में है आप उस सेंटर पे पहुंच जाएं, क्योंकि एग्ज़ाम वाले दिन ट्रैवल करने से आपका जो है एक, एक क्योंकि आपको भी डर लगा रहेगा कोविड का सिचुएशन है, पैंडेमिक सिचुएशन है, और हर कोई, हर कोई स्ट्रेस्ड आउट है, इसमें कोई डाउट नहीं है, चाहे वो टीचर हो चाहे वो स्टूडेंट हो। कोविड पेंडेमिक सिचुएशन ही ऐसी आई है कि सब लोग अपने जो है अपनी होम सिटी से जब आप बाहर जाओगे तो एक डर भी आपके साथ जाएगा। तो उस डर को कोप अप करने के लिए एक दिन आप पहले पहुँच जाओगे, एक दिन आप पहले पहुंच जाओ और वहाँ पे एक बहुत अच्छे से नींद लो। सात से आठ घंटे की नींद आपके एग्जाम वाले दिन रात होनी चाहिए, एग्जाम से एक पहले रात को, और ट्वेल्थ सितंबर को आप फ्रेश माइंड से एग्जाम देने जाओ, बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अगर आपके डिफरेंट सिटी में है तब भी, अगर आपके होम सिटी में है तो बिल्कुल आप अपने आप को रेडी कर लो, ठीक है। अब कोविड की सिचुएशन के बाद जो ये बोला जा रहा है कि क्या क्या आपको लेके जाना है, क्या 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 आपकी तैयारी करके जानी है, तो आपको मास्क, मास्क में एक बहुत चीज़ पूछा गया है कि wearing mask, mask is compulsory, एकदम बिल्कुल कंपलसरी है। और एन नाइन्टी फाइव मास्क जो बोल दिया गया है, एन नाइन्टी फाइव मास्क ऐसा नहीं कंपलसरी है। देखो कभी कभी ऐसा होता है ना, कुछ चीज़ों को हम लोग प्रोडक्ट के नाम से जानते हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बस बोल रहा हूँ कि मैगी नूडल्स को मैगी के नाम से जानते हैं, बोलते हैं मैगी खाना है। मैगी का मतलब ये नहीं कि सिर्फ मैगी कंपनी का ही मैगी लेंगे। तो मास्क मतलब ये नहीं कि एन नाइन्टी फाइव मास्क है, इसको जनरलाइज कर दिया गया एन नाइन्टी फाइव मास्क, लेकिन बहुत ही क्लियर किया गया कि किसी भी तरीके का मास्क आपके लिए हेल्पफुल है जो प्रिवेंट कर सके आपको, ठीक है। ग्लव्स बहुत ज़रूरी है आपके लिए, ये भी रख लेंगे आप। पर ये ट्रांसपेरेंट बॉटल बहुत ज़रूरी है, वाटर बॉटल ले जाना है लेकिन ओपेक नहीं, ट्रांसपेरेंट, ठीक है। पर्सनल हैंड सैनिटाइजर, ये सब आपकी सेफ्टी के लिए, ठीक है। और क्योंकि क्योंकि जब ये एग्ज़ाम आप देने पहुंचोगे तो अब आपको एक कोविड के समय में आपको थोड़ा सा डर भी लग रहा होगा। हालांकि अभी थोड़ा सा पैनिक का माहौल थोड़ा सा आप अपने आप को कम किया गया, क्योंकि अब इसे एज ए फ्लू आप लोग कंसीडर करें या जैसे भी कंसीडर करें, कोविड को इतना लाइटली लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन अब आप एग्जाम देने जा रहे हो तो अपनी आपकी सारी फोकस एग्जामिनेशन पे होगी, कोविड पे नहीं होगा। सिचुएशंस बिल्कुल डिफरेंट होगा। आप जब वहाँ पहुँचोगे सारे लोग आपको मास्क में दिखाई देंगे, तो वहाँ पे आप बिल्कुल घबराइए नहीं, बिल्कुल पैनिक मत होइए। सेंटर ने, आई बी पी एस ने या किसी भी जिसने भी इसको मैनेज किया एग्ज़ाम को, वो बिल्कुल ही प्रॉपर गाइडलाइंस के साथ आपके एग्ज़ाम्स लेगा। वहाँ कोई रश करने की ज़रूरत नहीं है, भाग भागा भागी करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आप आराम से जाइए, थोड़ा पहले जाइए। टेम्परेचर, टेम्परेचर भी देखिए, अगर नॉर्मल टेम्परेचर रखिए, क्योंकि आपको मैंने एक बार और बताया था कि कभी आप रन करके दौड़ के जाते हो और कुछ अगर हैरस हैरस होकर भागते हो, थोड़े से डरे हुए रहते हो, तो हो सकता है बॉडी टेम्परेचर बहुत तेज़ी से शूटअप हो जाए। बॉडी टेम्परेचर को भी कंट्रोल रखना है, तो कंट्रोल रखना है इसका मतलब कि आप अपने आप को बिल्कुल रिलैक्स रखो। इस पूरे वीडियो का जो बार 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 हो सकता है बोल सकूँ कि इस पूरे वीडियो का एक ही ऑब्जेक्टिव है कि आपको रिलैक्स रहना है इस कोविड सिचुएशन में भी एग्जाम के लिए, ठीक है। अपने कॉल लेटर, एडमिट कार्ड, अपने, अपने फोटो आईडी के साथ, किसी भी ओरिजिनल आईडी प्रूफ के साथ फोटो कॉपी रख लो, फोटोज़ रख लो एक। स्क्राइब कैंडिडेट्स के लिए स्क्राइब फॉर्म ड्यूली साइन होना चाहिए विद फोटोग्राफर फिक्स्ड, और candidate must have Aarogya Setu app installed in the mobile phone, ठीक है। ये सब चीज़ें आप जो है बिल्कुल कंसीडर कर लो, और अगर इस पर एक वीडियो भी है, अगर आप चाहो तो उसको भी जल्दी से दस मिनट में देख सकते हो। फिर बात आती है अब यहाँ पे स्कोरिंग एंड एक्यूरेसी टिप, ठीक है। ये स्लाइड आप लोग के एग्जाम का टर्निंग पॉइंट है, ठीक है। First of all don't take any question on your ego. इस चीज़ को हम लोगों ने कई बार बताया कि देखो आपको 45 मिनट्स में 80 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। एक क्वेश्चन आप जो अटेम्प्ट कर रहे हो वो बहुत टफ हुआ, बहुत टफ क्वेश्चन दिया गया है, जानबूझ के इस टफ क्वेश्चन को सेट किया जाता है कि इसमें आपकी, आपकी एनालिटिकल एबिलिटी को टेस्ट किया जाता है, analytical ability for time management. ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जितने भी एग्जाम्स होते हैं मैंने इस तरह की कई बार चीज़ें नोटिस की गई है और इसको हम लोग बहुत हाईलाइट भी करेंगे। ये एनालिटिकल एबिलिटी आपकी सोचने की इमीडिएट क्षमता को, कैपेसिटी को वहाँ पर ऑब्जर्व किया जाता है कि ऐसा ना हो कि एक क्वेश्चन टफ आ गया और आपने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का या सिंपल इंटरेस्ट का एक एग्जाम्पल के तौर पर सिंपल इंटरेस्ट आपको बहुत अच्छे से आता है, आप इसके मास्टर हो, और उसका एक क्वेश्चन टफ आ गया क्योंकि वो पता नहीं कि कौन सा क्वेश्चन वो टफ होगा, आप उसमें पूरा उलझ गए और आपने वहाँ पे पाँच मिनट अपने पाँच मिनट वो किया, वेस्ट किया और उस एक क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। ये एक क्वेश्चन बनता ही है आपको डाइवर्ट करने के लिए कि आपको पाँच मिनट निकल जाए और आपके पास सिर्फ फोर्टी मिनट्स बचे हैं और फोर्टी मिनट्स में सेवेंटी नाइन क्वेश्चन।
तो no one is going to give you the Nobel Prize for this one question, क्योंकि ये क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिया तब भी आपके लिए निगेटिव है, क्योंकि आपने वहाँ पे अपने पाँच मिनट को खो दिया है, प्रीशियस पाँच मिनट को खो दिया आउट ऑफ फोर्टी फाइव मिनट्स। तो किसी भी क्वेश्चंस को या किसी भी, अगर आपको लगता है कि आपको बहुत अच्छा टॉपिक है, आप बहुत अच्छे से जानते हो, आपसे कोई पजल्स, आप पजल्स के हीरो हो, आप इसको बिल्कुल छोड़ नहीं सकते, इस चीज़ का कोई भी ईगो आपके एग्जाम में माइंड में नहीं होना चाहिए, ठीक है। और कोई भी कोविड के सिचुएशन का डर नहीं, टेंशन नहीं होना चाहिए, फियर नहीं होना चाहिए। तो ये ईगो आप एकदम बिल्कुल, आप अभी भी, अभी एक दो दिन है, फोर्टी आवर्स हैं, फोर्टी आवर्स में आप इस ईगो को अपने मारने की कोशिश करो, इसको ख़त्म करो कि नहीं क्वेश्चंस को आप देखो, क्योंकि क्या होगा जब आप उस क्वेश्चन को स्किप कर जाओगे, इस वो स्किप ही वहाँ का सॉल्यूशन है। स्किप ही सॉल्यूशन है मतलब आपने जैसे उसको स्किप किया, आपके चार क्वेश्चन एक्स्ट्रा सॉल्व हो गए, फोर एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व हो गए। और believe me, each and every question will make a difference between a qualifier and not qualifier. एक क्वेश्चन भी आपके में डिफरेंस ला सकता है, तो चार क्वेश्चन तो बहुत बड़ी बात हो गई, ठीक है। फिर कभी भी किसी भी एग्जाम में, और ख़ास करके जब इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं जहाँ पे टाइम बहुत ही, टाइम मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि 45 मिनट्स में 80 क्वेश्चन सॉल्व करने रहते हैं, प्री डिटरमाइंड माइंडसेट से नहीं जाएंगे। प्री डिटरमाइंड माइंडसेट का मतलब नहीं है कि आप एकदम बिल्कुल सोच के जाओ कि मैं इसमें 20 सॉल्व करूँगा, इसमें 30 सॉल्व करूँगा क्वांट में, और रीजनिंग में मैं 25 सॉल्व करूँगा, ऐसा करके कुछ नहीं हो सकता। कभी कभी क्या होता है क्वांट का क्वेश्चन टफ आ जाएंगे, तो हो सकता है आपको अपने यहाँ पैटर्न इमीडिएटली चेंज करना हो, यहाँ पे 25 सॉल्व करो और यहाँ पे 40 सॉल्व करो या 35 सॉल्व करो, रीजनिंग आसान आ गया। तो इस तरह के प्री डिटरमाइंड माइंडसेट जाने से मतलब क्या होता है कि आप पहले से ही अपने गोल को अचीव बना लेते हो। तो गोल को नहीं बनाना होता है, यही चीज़ मैं समझाने की कोशिश करता हूँ बार बार सभी को कि गोल नहीं बनाइए, आप प्लान बनाइए। Don't, don't prepare yourself for essay writing, you prepare yourself for the extempore. क्या डिफरेंस है? डिफरेंस ये है कि आपको पता है कि ऐसे राइटिंग में कितने बड़ा लिखना है, क्या लिखना है, टॉपिक आपको पता रहेगा, आप टॉपिक याद करके चल जाओगे। एक्सटेम्पोर क्या होता है कि आपको चीज़ें पता है, आपको प्लानिंग पता होनी चाहिए कि आपको अचानक से कुछ बोलना है, आपको अचानक से कुछ बोलना है तो आपको नॉलेज होना चाहिए उस चीज़ के बारे में और आप उसको बोल ले आओगे। तो प्लान पे फोकस करो, टारगेट पे नहीं, ठीक है। टारगेट, क्योंकि टारगेट अभी आपका एग्जाम के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है। टारगेट आपका ये नहीं है कि अभी आपको क्या कहते हैं कि फोर्टी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, नहीं, टारगेट आपको फोर्टी क्वेश्चंस को सॉल्व करना पहले भी नहीं था और अभी भी नहीं है। टारगेट आपका है एग्जाम को क्वालिफाई करना, ये बहुत ज़रूरी है, इसको याद रखना। टारगेट कभी भी आपका out of eighty, if you are solving seventy eight questions, this is not your target. Out of eighty you are, you have to solve fifty questions if it is needed for the qualifying. अगर क्वालिफाइंग के लिए सिर्फ पचास क्वेश्चन की जरूरत है तो आप सिर्फ पचास क्वेश्चन को क्वालिफाई करने के लिए टारगेट करोगे, ठीक है। इसके दिमाग में पहले से नहीं जाओगे कि मुझे एट्टी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ये हम लोग कोई बोर्ड का एग्जाम्स नहीं लिख रहे हैं कि मार्क्स, मार्क्स इसके एग्जाम नहीं लिख रहे हैं, ये हम लोग कंपटीशन लिख रहे हैं। क्योंकि मैं आपको बताया ना, एक बार और भी बता चुका हूँ कि यहाँ पे कोई स्कोरिंग मार्क्स आउट ऑफ हंड्रेड नहीं होता, हंड्रेड में नाइन्टी स्कोर करने वाली मार्क्स एग्जाम नहीं होती है। इसमें क्या एग्जाम होता है कि सब लोग भाग रहे हो, पहले कौन भाग रहा है, who is past the pole, past the pole.
पोल को पहले क्रॉस कौन कर रहा है, ये एग्जाम होता है, क्वालिफाइंग एग्जाम, इस तरह का कोई भी एग्जाम होता है, ठीक है। सेकंड चीज, focus on accuracy is a must. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो इस चीज़ को हम लोग हाईलाइट करते हैं एक बार फिर से। एक्यूरेसी, एक्यूरेसी बहुत मस्ट है, क्योंकि जब एग्जाम के जो क्वेश्चन जो, जो आपको डिलीवर होते हैं मार्क्स, ठीक है, वो नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस पे होते हैं, नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस पे होते हैं। नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस का मतलब क्या है कि कभी-कभी क्या होता है क्वेश्चंस, कभी-कभी आप लोग किसी से भी पूछ लेना, कई बार आपको स्टूडेंट्स मिलेंगे जो बोलेंगे कि मैं तो सिर्फ 49 क्वेश्चंस को सॉल्व करके आया था और मेरे मार्क्स 54 हैं। ये सुन के बहुत ही आश्चर्य होगा आपको कि 49 क्वेश्चन को सॉल्व करके आए तो उसके मार्क्स 54 कैसे आ गए। लेकिन ये नॉर्मलाइजेशन एक कर्व है। अभी एग्जाम के बाद जब आप आओगे तो मैं आपको सकता है एक वीडियो बना के इसमें नॉर्मलाइजेशन आपको समझा दूंगा कि एग्जाम के मार्क्स कैसे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। कभी-कभी किसी टफ क्वेश्चंस के लिए, अगर एक कोई क्वेश्चन है जिसका टफ क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 16 बहुत टफ क्वेश्चन है, और इस 16 क्वेश्चन को सभी लोग अटेम्प्ट कर लिए और सभी ने इसका आंसर गलत निकाला, ठीक है, और वहाँ पे एक आंसर सही आया, किसी ने एक आंसर को सही किया, तो इस टफ क्वेश्चन का जो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो डिफरेंट होगा as compare to the easy questions. लेकिन वो ईजी क्वेश्चन और टफ क्वेश्चन आप डिसाइड नहीं कर पाओगे, वो आपको पता नहीं होगा। वो डिसाइड डिसीजन लिया जाता है कि कितने लोगों ने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके सही किया है या कितने लोगों ने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके गलत किया है। इस तरीके से नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस होता है, नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस करके मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट होता है, ठीक है। तो आपकी जो एक्यूरेसी है वो बहुत मैटर करती है, आपकी एक्यूरेसी बहुत मैटर करती है। आप दो क्वेश्चंस भले कम कर लो जल्दीबाजी में, आप आउट ऑफ 80 अगर आप 60 अटेम्प्ट कर रहे हो, 62 अटेम्प्ट कर रहे हो, आप 60 कर लो, लेकिन ये दो क्वेश्चन का जो टाइम है वो आप एटलीस्ट अपनी चीज़ों को रिव्यू करके अच्छे से समझ के सीधा ऑप्शन ए देख के टिक मार करने की होड़ नहीं होनी चाहिए। आप ए बी सी डी चारों ऑप्शंस को पढ़ो एक बार जल्दी से झटके से, जो भी आपको सही लग रहा है ए उसको टिक करने के बाद से आप बाकी के तीन ऑप्शंस पे एक बार नज़र जरूर गुज-, जरूर क्रॉस कर लो, क्योंकि इस तरह की गलती बहुत होती है, बहुत होती है, ठीक है। कभी कभी लिख देते हैं, पहले ही आपको पता है कि जैसे वन प्लस वन कितना है, वन प्लस वन कितना आएगा, ऑप्शन में आ गया टू, बी में आ गया आपको क्या कहते हैं कुछ भी थ्री, सी में आ गया फोर, डी में आ गया ऑप्शन ए, ऑप्शन ए, ठीक है। बस एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। तो आप यहाँ पे वन प्लस वन टू देख के खट से इसको मार दिए, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे भी तो यही लिखा है कि ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए में क्या है टू है, तो इसका मतलब ये और ये दोनों सही है। एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको बता रहा हूँ ये क्या होता है इससे कि कई बार आंसर्स जो है आपको पहले जो दिखेगा वही सही होता है, लेकिन कहीं डी में हो सकता है कि बोथ करके हो, हो सकता है ए और सी दो, दोनों सही हो जाए, तो इमीडिएटली देख के टिक मारने की जल्दी मत करो, क्वेश्चंस थोड़ा सा संभल के करो, क्योंकि एक्यूरेसी आपको बहुत मैटर करेगा, एक्यूरेसी से ही आपके मार्क्स आगे पीछे हो जाएंगे, ठीक है। Then candidate should never get panic throughout the exams. पूरे एग्जाम्स में अगर आपसे क्वेश्चंस नहीं बन रहा है तो हो सकता है कि उस बार का पेपर जो है बहुत टफ बना हुआ है और आप सोच रहे हो कि नहीं हमको 50 अगर नहीं क्रॉस किए तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, और आप अभी 35 क्वेश्चन पे हो और आपके पास 5 से 10 मिनट बचा हुआ है और आप इमीडिएटली टिक करते चले गए, फॉल्स टिक करते चले गए, रैंडम ब्लाइंड टिक मार दिए और अपने क्वेश्चंस के अटैम्प्ट्स को बढ़ा दिए 50 टू 55। ये सोचते हुए कि इसकी अगर जब तक मैं 50 नहीं करूँगा तब तक मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, हो सकता है कि वहाँ पर इतना ही क्वेश्चन पे सिलेक्शन हो जाता, ठीक है। आपने बस ये जो ब्लाइंड जो मारा ये आपके लिए एक डिसएडवांटेज हो गया। तो ब्लाइंड नहीं मारना है, बिल्कुल tension. Finally if you want to clear exams the don't give up in the middle of the exams. मतलब सीधी सी बात है कि अगर आप एग्जाम को क्लियर करना चाहते हो तो आपको मिडल ऑफ द एग्जाम में गिव अप नहीं करना है, ठीक है। और क्यों, कैसे गिव अप नहीं करना है, अपने आप को बिल्कुल रिलैक्स रखो, टेंशन फ्री रखो, काम रखो अपने आप को, be cool and calm and give your hit, you just give your hit there, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम लोग चलो एक बार लास्ट ईयर के कट ऑफ्स को भी डिसाइड कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। कट ऑफ देखो मोस्टली आप 55 टू 60 के रेंज में ही सारे कट ऑफ्स आपको दिख रहे हैं, 58, 58, 55, 64, 59, 55। तो ये इतना ही क्वेश्चंस में आपकी जो है पूरी पूरी डिसीजन हो जाती है आउट ऑफ 80। तो इस 55 और 60 का मतलब ये नहीं कि 55 क्वेश्चन ही सही करने हैं। मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि अगर आप 50 क्वेश्चंस को भी विद एक्यूरेसी कर लेते हो, विद 100% एक्यूरेसी और 98% accuracy, 98, 99% accuracy, then your chances high, ठीक है। लेकिन ये कब किस एग्जाम के लिए, ये लास्ट एग्जाम्स के लिए। हर बार एग्जाम्स का पैटर्न, हर बार एग्जाम्स की डिफिकल्टी लेवल्स डिफरेंट होती है पहले से। तो इस चीज़ को आप ध्यान में लेके जाओगे, आप बिल्कुल अच्छे से एकदम बिल्कुल ही पैनिक फ्री होकर तैयारी, अब वो तैयारी नहीं, वो अपने आप को प्रिपेयर करो, go and hit the exam. Your limitation it's only your imagination. आपकी क्षमता सिर्फ आपकी एक कल्पना है, ठीक है। You can stretch up yourself, आप अपने आप को जितना जाओ उतना चाहो स्ट्रेच कर सकते हो। तो all the very best for your exams. Day after tomorrow जब भी हम लोग आप एग्जाम्स हो जाएंगे तो हम लोग एक और वीडियो बनाएंगे एनालिसिस करके कि कैसा एग्जाम्स का कट ऑफ रहेगा या कैसा एग्जाम रहा इस बार का, ठीक है। तो चलिए, all the very best for your exams, good night.